दोनों में फ़र्क क्या है? दोनों ही सेंटेंसेस में बस फ़र्क सिर्फ इतना है, यहाँ पे जो है आपका टाइम गिवन है और फर्स्ट वाले सेंटेंस में कोई भी टाइम गिवन नहीं है। हमें पता है अगर आपका टाइम गिवन नहीं है मतलब कैसा होगा, काम हो तो चुका है, हमें क्या करना है, बस एक्शन से मतलब है, हमें बस एक्शन से मतलब है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हैव, हैव सीन, और यहाँ पे जब टाइम दिया हुआ है तो उसे किसे कैसे लिखा जाता है, उसे लिखा जाता है सिंपल पास्ट में। सिंपल पास्ट क्या होता है, सब्जेक्ट वर्ब की सेकंड फॉर्म और ऑब्जेक्ट, ऐसे करके उसे लिखा जाता है। तो यहाँ पे सी का क्या हो जाएगा, सा हो जाएगा सिंपली। तो अगेन क्या, अगर आपके सेंटेंस के साथ टाइम दिया है और आपका क्या बता रहा है, एक तरीके का एक्सपीरियंस बता रहा है, आपका एक तरीके का पास का एक्सपीरियंस बता रहा है कि मैंने ऐसा किया था, मैंने ताश देखा था या मैं टेनिस खेल चुका हूँ। अगर आपका टाइम दिया है तो उसे लिखा जाएगा सिंपल पास्ट में। अगर आपका टाइम की सेंस वो नहीं दे रहा है कहीं भी तो किस में लिखा जाएगा, प्रेजेंट परफेक्ट में। यहाँ पे देखिए I have seen Taj Mahal, मैं ताजमहल देख चुका हूँ, it's a past experience, it's a past experience, है ना, कि वो ये देख चुका है। Okay, and the second one, I saw I saw Taj Mahal in April. यहाँ पे टाइम दे दिया गया था कि अप्रैल 2018 में देखा है। अगर टाइम दे दिया गया है तो उसे क्या लिखा जाएगा, सिंपल पास्ट में, इसीलिए सी की सेकंड फॉर्म क्या हो गई है, सा। Science has given us many many invention, science ने हमें बहुत सारे इन्वेंशंस डिस्कवरीज दी हैं, ये सेंस दे रहा है। ये क्या, क्या यहाँ पे कोई टाइम बता रहा है, नहीं, टाइम का कोई भी सेंस यहाँ पे हमें दिखाई नहीं दे रहा, इसलिए इसे किस में लिखा गया है, प्रेजेंट परफेक्ट में लिखा गया है। आगे देखिए we have reach the moon. Okay, अगर यहाँ पे टाइम का सेंस दिया हुआ है, अगर यहाँ पे टाइम का सेंस दिया हुआ है और आपने यूज कर दिया है प्रेजेंट परफेक्ट हैज गिवन, ये हो जाएगा गलत। यहाँ पे क्या आएगा, अगर टाइम का सेंस दिया है, काम के कंप्लीट होने का सेंस है, तो गिव की सेकंड फॉर्म क्या आ जाएगी, गिव, है ना। Science gave us many many new inventions in the nineteen century. ये देखिए we have reach the moon in, ये देखिए टाइम दिया हुआ है, टाइम के साथ कभी भी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज नहीं होता। अगर परफेक्ट होने का, उसके कंप्लीट होने का किसी भी काम का सेंस अगर मिल रहा है, वो टाइम गिवन है, तो वहां पे यूज किया जाएगा क्या, पास्ट इंडेफिनिट, मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म, रीच की सेकंड फॉर्म आ जाएगी यहाँ पे reached. We reach the moon twenty second of October two thousand eighteen.